हेलो दोस्तों मैं हूँ शीतल और आपका स्वागत है मेरे चैनल पर तो आज के वीडियो में मैं आपको एक बचेट यह फोन्स अन्बॉक्स करके बताने वाली हूँ यह रियल्मी बच्टू यह फोन्स है और यह यह फोन्स बचेट रेंज यह फोन्स में काफी पॉपिलर भी है तो इसलिए मैं भी इनका साउंड क्वाल्टी कैसा एक पर सुनना चाती थी तो इसलिए मैंने इन और किया था तो चलिए पहले मैं आपको इसका बॉक्स पैकिंग बता दूंगी यह पर ऊपर रियल्मी लिखा है और सेंटर में हम इन यह फोन्स का एक पिक्चर भी देख सकते है और नीचे लिखा है रियल्मी बच्टू फील्द रियल बेस इस तरफ रियल्मी है और दूसरी तरफ भी वही लिखा है और बॉक्स के बैक साइड हम इसके थोड़े फीचर देख सकते है इसमें 11.2 mm बेस पूस ट्राइवर है और इन यह फोन्स पर बिल्ट-इन केबल है और एक केबल ऑर्गनाइजर भी आता है और यहां पर नीचे हम इसके थोड़े स्पेक्स देख सकते है यह रियल्मी बच्टू है और मेरे वाले यह फोन का कलर ब्लाक है इसका इंपिदेंस 32 ओम्स है और फ्रिक्वेंसी रेंज 20 हर्ट्स टू 20 किलो हर्ट्स है और पर हम इसका प्राइस भी देख सकते है यहां पर लिखा है 7.99 लेकिन यह सिफ 5.99 रुपीज में अवेलबल है तो यह बच्ट रेंज यह फोन्स है और कुछ लिखा नहीं है बॉक्स पर तो चलिए अब हम उन्बॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं तो बॉक्स के अंदर एक और वाइट बॉक्स है और हम इसमें यह फोन्स भी देख सकते हैं बहुत नीटली पैक्ट दिख रहे है और इसके नीचे एक और छोटा सा कंपार्टमेंट भी है तो चलिए पहले इन यह फोन्स को इस बॉक्स में से निकाल कर आपको बताऊंगी यह फोन्स ब्लाक और यलो कॉ पढ़ लीजेगा और इस छोटे से पाकेट में इसके एर टिप्स है चलिए इसे निकाल कर भी आपको बता दूंगी एक बार तो इस पाकेट में येलो और ग्रे कॉंबिनेशन के सिलिकॉन एर टिप्स है तो बॉक्स के अंदर यह सारी चीज़े आती है चलिए अब मैं आप इस कवर से निकाल कर आपको इसका केबल भी बता दूंगी ये केबल नाइलोन ब्रेड़ेट केबल है और इसका बिल्ट क्वाल्टी भी बढ़िया दिख रहा है स्ट्रॉंग और दूरबल लग रहा है और ये इसका 3.5 mm हेटफोन जैक है और यहाँ पर हम इसका येलो कलर मे केबल ऑर्गनाइजर भी देख सकते हैं और इस केबल का लेंथ 1.12 मीटर है और ये इसका इंलाइन रिमोट कंट्रोलर है सेंटर में इसका मल्टी फंक्शन बटन है और उपर नीचे इसका वॉल्यूम अप डाउन बटन्स है और इसन बटन्स का क्वाल्टी भी बढ़िया लग रहा है और पीछे हम इसका माइक्रोफोन भी देख सकते हैं ये यह फोन ब्लाक और येलो कॉंबिनेशन में देखने में भी बढ़िया दिख रहे हैं कंप्लीट हाई क्वाल्टी प्लास्टिक मेटीरियल से बना हुआ है और इस तरफ मैट फिनिश में हम रियल मी ब्रा यह सिर्फ 13.6 ग्राम्स के है तो चलिए अब मैं इन्हें एक बार पहन कर इसका कमफर्ट और आडियो क्वाल्टी के बारे में भी बता दूंगी तो दोस्तों अब मैं आपको इसके कमफर्ट के बारे में बताऊंगी यह यह में पहनने पर बहुत कमफर्टबल लगे मुझे और यह काफी light weight भी है यह सिर्फ 13.6 ग्राम्स है और यह में कुछ पहनने का feel भी नहीं आ रहा था मुझे और इसका design भी ergonomic है और perfectly fit हो रहे थे मेरे यह में भी इसमें noise isolation अच्छा ही है बाहर के sounds या disturbances उतने कुछ सुने नहीं आ रहे और अब मैं आपको इसके audio quality के बारे में बताऊंगी इसमें 11.2 mm का bass boost driver है और मुझे इसमें overall audio quality भी ठीक ही लगा इसमें mids, crisp and clear ही है और treble भी okay है और bass भी अच्छा ही था और इसमें calls बात करते वाद इसका microphone quality भी ठीक ही जह है यह सिर्फ 599 रुपीस में available है और इस price के हिसाब से मुझे इसका audio quality okay लगा तो यह था मेरा unboxing और review in realme buds 2 earphones का इसका build quality okay है और यह सिर्फ 599 रुपीस में available है और इस price range के हिसाब से इसका audio quality भी मुझे ठीक ही लगा मैं आपको इसका link नीचे description box में रख दूँगी आप उन्हें वहाँ से ले सकते है तो यह था दोस्तों आज का वीडियो अगर आपको य आगले वीडियो में मिलूंगी बाई